दोस्तों, आज के टाइम में हमारे खर्चे बहुत बढ़ चुके हैं और हमारी कोशिश ये रहती है कि हम अपने खर्चे को किस तरह से कंट्रोल करें। तो उसके लिए हम कई कई तरीके अपनाते हैं। जब भी हम खर्चों को कम करने की बात करते हैं तो हमारे नज़र में सबसे पहले इलेक्ट्रिसिटी का बिल आता है। हम अपने बिल को किस तरह से कम करें, क्योंकि बिल हमारा बिजली का बहुत ज़्यादा आता है, क्योंकि हमारे घर में इक्विपमेंट जो है वो चलते हैं, जैसे एसी है, गीज़र है, हीटर्स हैं। एसी हम गर्मियों में चला लेते हैं, गर्मियों में हम solar ac लगा के या इन्वर्टर एसी लगा के अपना बिजली का बिल कम कर लेते हैं। लेकिन सर्दियों के अंदर क्या होता है कि हमें हीटर चलाना पड़ता है किसी भी कारण से, और हीटर जो है वो बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है। तो आज हम देखते हैं कि हम किस तरह से सर्दियों में भी एसी के अंदर ही जहाँ पे हमें कूलिंग मिलती है उसी के साथ ही हमें हॉट एयर भी मिले। तो दोस्तों, ऐसा एसी भी मार्केट में आ चुका है और इस एसी के बारे में आज आपको बताता हूँ और इसकी कंजप्शन भी दिखाता हूँ कि ये कितनी कंज्यूम इलेक्ट्रिसिटी करता है और ये सोलर पे और बैटरी पे किस तरह से चल सकता है। दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त शील खन्ना, मैं etechnicaljigyasa से आपका स्वागत करता हूं। तो चलिए दोस्तों, इस एसी के बारे में बताता हूं जो कि हॉट एंड कोल्ड AC है, और इस एसी वीडियो के अंदर मैं आपको इसकी कंप्लीट डिटेल देता हूं। तो चलिए दोस्तों, हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आपको मैं आज हॉट एंड कोल्ड AC के बारे में बताता हूँ। कोल्ड एसी के बारे में तो आप जानते ही हैं, आज हॉट एसी के बारे में डिस्कस करते हैं, क्योंकि एक ही एसी के अंदर आपको दोनों सिस्टम मिलते हैं, हॉट भी और कूलिंग भी। जैसे कि आप देख रहे हैं कि मैंने आपको एक वीडियो दिया हुआ है V R F V R V heat pump, और इस वीडियो के अंदर मैंने कंप्लीट डिटेल बताई हुई है कि किस तरह से एसी कूलिंग मोड में और हॉट मोड में काम करता है। और दोस्तों, मैं चाहता हूं कि आप इस वीडियो को जरूर देखिए, इससे आपको पूरी क्लैरिटी मिल जाएगी कि हमारा एसी किस तरह से वर्किंग करता है, कि किस तरह से एक एसी में कूलिंग भी आती है और हॉट एयर भी आती है। तो इस वीडियो का लिंक मैं ऊपर आई बटन पे दे दूंगा और उस वीडियो को जाके आप देख सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर ये चार एसी इंस्टॉल हो रहे हैं जो कि solar ac हैं। इन चार में से तीन तो नॉर्मल एसी हैं और एक एसी जो है वो हॉट एंड कोल्ड का है। तो चलिए आज हम हॉट एंड कोल्ड के बारे में डिस्कस करते हैं कि ये एसी किस तरह से काम करता है और उसकी कंजप्शन कितनी आती है। दोस्तों, ये एसी इंस्टॉल हो रहा है, मैं आपको ये इंस्टॉलेशन पूरी नहीं दिखा रहा क्योंकि मैंने इसका एक वीडियो ऑलरेडी डाला हुआ है। मैं आपको लिंक दे दूंगा आई बटन में, आप वहां से जाके इंस्टॉलेशन का वीडियो देख सकते हैं। ये मेरा hot and cold AC install हो गया है।
जैसे कि आप देख रहे हैं दोस्तों, ये हॉट एंड कोल्ड AC भी वही कंजप्शन लेता है बिजली की जो कि हमारा एक नॉर्मल AC लेता है, जो कि हमारा solar ac है। और इसके अंदर भी हमारी जो कंजप्शन है वो बिल्कुल सेम है। जैसे कि आप जानते हैं solar ac जो है वो अगर हम इसको कॉन्टीन्यूस चलाते हैं 24 आवर्स तो इसका जो मंथली बिल है अप्रॉक्सीमेट पंद्रह सौ रुपये के आसपास आता है। अगर हम कॉन्टीन्यूस चलाते हैं तो इसकी जो कंजप्शन है वो बहुत कम है। इस AC को आप सोलर पे भी चला सकते हैं और इन्वर्टर बैटरी पे भी चला सकते हैं। इसके लिए आपको अप्रॉक्सीमेट डेढ़ और दो किलो वाट का जो लोड है वो लगाना पड़ेगा, सोलर पैनल लगाने पड़ेंगे, उसमें बड़े आराम से आप इसको चला सकते हैं। दोस्तों, इस AC को हॉट में कन्वर्ट करने के लिए रिमोट के अंदर सेटिंग होती है, जैसे कि आप ये देख रहे हैं ये हीट मोड नजर आ रहा है, आपको इसको हीट मोड पे रखना पड़ेगा। और इसी रिमोट पे कई काफी सारी सेटिंग्स होती हैं, जैसे ये आप देख रहे हैं ये फैन मोड पर है, ये ऑटो मोड पर है और ये कूलिंग मोड पर है। यहाँ पे AC कूलिंग मोड पे आ जाता है। ये ड्राई मोड है, अगर आपको ड्राई AC चलाना है तो आप ड्राई चला सकते हैं। और ये इसका हीट मोड है, जैसे ही आप इसको हीट मोड पर डालेंगे ये AC रिवर्स हो जाएगा, कूलिंग की जगह हीटिंग देनी शुरू कर देगा। तो ये इसके रिमोट से भी सेटिंग हो जाती है। दोस्तों, इस AC की मैं आपको कंजप्शन दिखाता हूँ इन्वर्टर के अंदर, जो कि मेरा सोलर इन्वर्टर लगा हुआ है, आप ये देख सकते हैं। और इसकी कंजप्शन दिखाता हूँ कि ये कितनी कम इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है। ये मैक्सिमम से मैक्सिमम 4.5 एम्पियर के ऊपर चलता है और ये जिसका जो लोड आता है मैक्सिमम वो 800 वॉट के आसपास आता है। जब ये रनिंग में आ जाता है तो ये लोड और कम हो जाता है। तो ये देखिए आप, ये मेरा इन्वर्टर है, इसमें आप देख रहे हैं ये जो लेफ्ट में है ये ग्रिड है, ग्रिड ऑफ कर रखी है, जीरो आ रहा है। और ये जो राइट में आप देख रहे हैं ये सोलर है, जिसमें तेरह सौ चौहत्तर, तेरह सौ अठहत्तर वाट जनरेट हो रहे हैं। और जो सेंटर में आप देख रहे हैं AC आउटपुट, इसके अंदर AC का लोड आ रहा है हमारा। और आप ये देख रहे हैं ये जो AC का लोड आ रहा है ग्यारह सौ वाट के करीब आ रहा है, जिसमें से ये हमारा फ्रिज भी चल रहा है, इन्वर्टर फ्रिज, उसका लोड चार सौ वाट के आसपास है। तो इसका मतलब हमारा जो AC का लोड है वो अप्रॉक्सीमेट सात सौ वाट के आसपास कंज्यूम हो रहा है। इस इन्वर्टर के साथ बैटरी भी कनेक्टेड है जो कि यूज में नहीं आ रही है। देखिए आप लाइट ब्लिंक हो रही है, इसका मतलब ये बैटरी हमारे यूज में नहीं आ रही है, ये पूरा लोड हमारा सोलर के ऊपर ही चल रहा है। तो दोस्तों देखा आपने किस तरह से हमारा ये हॉट एंड कोल्ड AC बहुत ही लो कंजप्शन लेता है। और दोस्तों ये जो AC है ये आप लगाने से आपका जो बिजली का खर्चा है अप्रॉक्सीमेट 70 टू 80% डाउन हो जाएगा। दोस्तों इस AC के रिगार्डिंग जो भी आप डिटेल लेना चाहते हैं मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां पर जाके भी इसको चेक कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप नया AC परचेस करने का प्लान बना रहे हैं तो ये ऑप्शन आपके लिए बहुत बढ़िया है। आप इस AC के ऊपर जा सकते हैं जिससे कि आपका बिजली का बिल बहुत कम हो जाएगा। और दोस्तों मुझे उम्मीद है कि ये जो मैंने आपको जानकारी दी है ये आपको अच्छी लगी होगी, और अगर आपको ये जानकारी मेरी अच्छी लगी है इसको शेयर और लाइक करिएगा। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू फॉर वॉचिंग।